नमस्कार, ये आकाशवाणी है। अभी आप रैनोमी से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज दिल्ली में नागर विमानन से संबंधित दूसरे एशिया प्रशांत मंत्रिस्तरीय सम्मेलन में शामिल होंगे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा, देश आत्मनिर्भर भारत के नए संकल्प के साथ रक्षा क्षेत्र में तेजी से आगे बढ़ रहा है। हरियाणा विधानसभा चुनाव में एक ही चरण और जम्मू कश्मीर में तीसरे और अंतिम चरण के चुनाव के लिए नामांकन भरने का आज अंतिम दिन। बांग्लादेश की अंतरिम सरकार ने प्रमुख क्षेत्रों में सुधारों के लिए छह आयोग गठित करने की घोषणा की और चीन के उलनब्यूर में पुरुष एशियाई हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट के पूल मैच में भारत ने दक्षिण कोरिया को तीन एक से हराया। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नागर विमानन से संबंधित दूसरे एशिया प्रशांत मंत्रिस्तरीय सम्मेलन में शामिल होंगे। नई दिल्ली के भारत मंडपम में आयोजित सम्मेलन में प्रधानमंत्री श्री मोदी सदस्य देशों द्वारा दिल्ली घोषणा पत्र को अपनाए जाने का ऐलान करेंगे। हमारे संवाददाता ने बताया है कि दिल्ली घोषणा पत्र विमानन क्षेत्र को नई ऊंचाइयों तक पहुंचाने का एक दूरदर्शी रोड मैप है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आज जोधपुर में वायुसेना के अब तक के सबसे बड़े बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास तरंग शक्ति के दूसरे चरण के दौरान हेलीकॉप्टरों प्रचंड सारंग सूर्य किरण और लड़ाकू विमान तेजस के करतब देखे। श्री सिंह ने इस अवसर पर कहा कि इस अभ्यास का उद्देश्य देश की सैन्य क्षमता का प्रदर्शन करना तथा प्रतिभागी देशों के बीच सहयोग को मजबूत बनाना है। उन्होंने कहा कि तरंग शक्ति मित्र देशों के बीच सहयोग तथा परस्पर विश्वास बढ़ाने का माध्यम है। रक्षा मंत्री ने देश की बढ़ती सैन्य ताकत का उल्लेख करते हुए कहा कि पहले भारत रक्षा उपकरणों का आयात करता था, लेकिन अब नब्बे देशों को रक्षा उत्पादों का निर्यात किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि देश अपनी जरूरत के अनुसार रक्षा उपकरणों का विनिर्माण कर रहा है और मित्र देशों के साथ उच्च प्रौद्योगिकी के उत्पाद बनाने में सहयोग भी शामिल है। तरंग शक्ति अभ्यास में विभिन्न देशों के लड़ाकू विमान हिस्सा ले रहे हैं। वायुसेना ने इस अभ्यास के दौरान भारत रक्षा विमानन प्रदर्शनी I D A x चौबीस का भी आयोजन किया। रक्षा मंत्री ने आज इस प्रदर्शनी का उद्घाटन किया। प्रदर्शनी में रक्षा क्षेत्र के सार्वजनिक उपक्रम, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ, निजी क्षेत्र के उद्योग और स्टार्टअप हिस्सा ले रहे हैं। प्रदर्शनी में विभिन्न रक्षा उत्पादों और रक्षा प्रौद्योगिकी का प्रदर्शन किया गया है।
विदेश मंत्री डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर आज से दो दिन की स्विट्जरलैंड की यात्रा पर रहेंगे। ये उनकी तीन देशों सऊदी अरब, जर्मनी और स्विट्जरलैंड की यात्रा का तीसरा और अंतिम चरण है। जिनेवा में विदेश मंत्री अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्रतिनिधियों और प्रमुखों से मिलेंगे। इन संगठनों से भारत सक्रियता से जुड़ा हुआ है। श्री जयशंकर दोनों देशों के बीच निकटतम साझेदारी की समीक्षा करने के लिए स्विट्जरलैंड के विदेश मंत्री के साथ भी बैठक करेंगे। हरियाणा में विधानसभा चुनावों के लिए नामांकन दाखिल करने का आज अंतिम दिन है। नामांकन पत्रों की जांच कल होगी और 16 सितंबर तक नाम वापस लिए जा सकते हैं। 90 सदस्यीय हरियाणा विधानसभा के लिए मतदान 5 अक्टूबर को होगा, मतगणना 8 अक्टूबर को होगी। उधर जम्मू कश्मीर में भी विधानसभा चुनाव के तीसरे और अंतिम चरण के लिए नामांकन दाखिल करने का आज अंतिम दिन है। इस चरण में पहली अक्टूबर को 40 विधानसभा सीटों पर वोट डाले जाएंगे। नामांकन पत्रों की जांच कल की जाएगी और 17 सितंबर तक नाम वापस लिए जा सकेंगे। जम्मू कश्मीर में पहले चरण में 18 सितंबर को और दूसरे चरण में 25 सितंबर को वोट डाले जाएंगे। जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों ने एक ऑपरेशन में उत्तरी कश्मीर के कुपवाड़ा जिले से भारी मात्रा में गोला बारूद और विस्फोटक बरामद किए हैं। विशिष्ट खुफिया जानकारी के आधार पर कुपवाड़ा के केरन सेक्टर में सेना और जम्मू कश्मीर पुलिस ने एक संयुक्त अभियान शुरू किया था। रक्षा प्रवक्ता ने श्रीनगर में बताया कि मौजूदा सुरक्षा स्थिति और आगामी चुनावों को देखते हुए ये बरामदगी महत्वपूर्ण है। डायमंड हार्बर क्षेत्र में देर रात तक जिला न्यायाधीश के क्वार्टर के बाहर कथित तौर पर घुसपैठियों के घूमने को लेकर भाजपा ने आज पश्चिम बंगाल सरकार पर हमला बोला। नई दिल्ली में मीडिया से बात करते हुए पार्टी प्रवक्ता संबित पात्रा ने आरोप लगाया कि पश्चिम बंगाल में न्यायपालिका की सुरक्षा से समझौता किया जा रहा है। श्री पात्रा ने हिमाचल प्रदेश और कर्नाटक में सांप्रदायिक हिंसा को रोकने में विफल रहने के लिए कांग्रेस पर भी निशाना साधा। हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा सेकुलर ने झारखंड विधानसभा चुनाव एनडीए के साथ लड़ने का फैसला किया है। पार्टी के संस्थापक और केंद्रीय मंत्री जीतन राम मांझी ने रांची में पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि पार्टी चुनाव लड़ने के लिए सीटों की पहचान कर रही है। उन्होंने कहा कि एनडीए सहयोगियों के साथ सीट बंटवारे का फॉर्मूला तय करने के लिए पार्टी के अध्यक्ष संतोष कुमार सुमन की अध्यक्षता में एक बैठक होगी। केंद्रीय मंत्री श्री मांझी ने कहा कि झारखंड की जनता हेमंत सोरेन सरकार से नाराज है।
केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा है कि सरकार महिला आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देने के लिए उत्सुक है, जो उनके सम्मानजनक जीवन का मार्ग प्रशस्त करती है। आज कोयम्बटूर में कल्याणकारी योजनाओं के तहत सिलाई मशीनें वितरित करने के बाद उन्होंने कहा कि कोयम्बटूर के दो लाख से अधिक महिलाएँ प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना में शामिल हो गई है। वित्त मंत्री ने कहा कि देश में साठ फ़ीसदी महिलाओं ने अपना बैंक खाता शुरू कर दिया है। जन धन योजना, जीवन सुरक्षा, अटल पेंशन योजना, मुद्रा और स्टार्टअप योजनाओं का उल्लेख करते हुए उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार समाज के सभी वर्गों के लोगों की बेहतरी के लिए ईमानदारी से काम कर रही है। श्रीमती सीतारमण ने समाज की महिलाओं और युवाओं के संबंध में राष्ट्र के विकास के लिए सरकार के भविष्यवादी दृष्टिकोण का वर्णन किया। कोयला मंत्रालय ने इकहत्तर कैप्टिव और वाणिज्यिक खदानों के संचालन की प्रक्रिया की समीक्षा की है। मंत्रालय ने कहा है कि ये कोयला ब्लॉक अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश और ओडिशा सहित नौ राज्यों में है तथा नियमन मंजूरी के विभिन्न चरणों में है। कोयला मंत्रालय में अतिरिक्त सचिव रुपिंदर बरार ने आवंटियों को कोयला ब्लॉकों को जल्द संचालित करने के निर्देश दिए हैं। आयुष मंत्रालय ने विशेष अभियान के तीसरे चरण में 1300 से अधिक जन शिकायतों का समाधान किया है। मंत्रालय ने कहा कि इस अभियान का उद्देश्य कार्यस्थल में स्वच्छता में सुधार लाना और बनाए रखना है। इस दौरान विभिन्न लंबित मुद्दों का भी निपटारा किया गया। इनमें सांसदों के साथ एक सौ सत्तासी सार्वजनिक शिकायत अपीलें शामिल हैं। बांग्लादेश में अंतरिम सरकार ने संविधान सहित छह प्रमुख क्षेत्रों में सुधार के लिए छह आयोगों के गठन की घोषणा की है। अंतरिम सरकार में मुख्य सलाहकार प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस ने कल शाम टेलीविजन पर राष्ट्र के नाम संबोधन में बताया कि इन प्रमुख क्षेत्रों में संविधान, चुनाव प्रणाली, न्यायपालिका, पुलिस, भ्रष्टाचार रोधी आयोग और लोक प्रशासन शामिल है। श्री यूनुस ने कहा कि छह जानी मानी हस्तियों को इन आयोगों का प्रमुख नियुक्त किया गया है। सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के तहत राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण कार्यालय एनएसएसओ उद्यम सर्वेक्षण पर नई दिल्ली में एक सम्मेलन आयोजित कर रहा है। सम्मेलन भविष्य के सर्वेक्षणों पर चर्चा, विभिन्न व्यावसायिक संघों और हितधारकों के साथ जुड़ने पर केंद्रित है। भारतीय सेना की टुकड़ी आज ओमान के सलाला में भारत ओमान संयुक्त सैन्य अभ्यास अल नज़ा के पाँचवें संस्करण में हिस्सा लेने के लिए रवाना हो गए। रक्षा मंत्रालय ने कहा है कि भारतीय सेना की टुकड़ी में 60 सैनिक शामिल हैं। मंत्रालय ने कहा कि संयुक्त अभ्यास का उद्देश्य आतंकवाद विरोधी अभियान चलाने के लिए दोनों पक्षों की संयुक्त सैन्य क्षमता को बढ़ाना है।
चीन के उल उलनब्यूर में एशियाई हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी टूर्नामेंट में मौजूदा चैंपियन भारत ने दक्षिण कोरिया को तीन एक से हराया। चार बार का चैंपियन भारत मलेशिया को आठ एक से हराकर पहले ही सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर चुका है। भारत नौ अंकों के साथ अंक तालिका के शीर्ष पर है। शुरुआती मुकाबले में भारत ने मेजबान चीन को तीन शून्य से और जापान को पाँच एक से हराया था। टूर्नामेंट का सेमीफाइनल 16 सितंबर और फाइनल 17 सितंबर को खेला जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज पेरिस पैरालंपिक में हिस्सा लेने वाले भारतीय दल से बातचीत की। श्री मोदी ने प्रतिष्ठित खेल आयोजन में उनके प्रदर्शन के लिए पदक विजेताओं और प्रतिभागियों को बधाई दी। भारत ने पैरालंपिक में सात स्वर्ण, नौ रजत और तेरह कांस्य पदक सहित कुल उनतीस पदक जीतकर अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया। बातचीत के दौरान खेल मंत्री मनसुख मांडवीय और भारतीय पैरालंपिक समिति के अध्यक्ष देवेंद्र झाझरिया भी मौजूद थे। इसके साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुए। नमस्कार।